Hello everyone and welcome back to Khushi's Cafe. Hope you all are doing well. और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ अपनी ये youtube journey, क्योंकि मुझे मेरा फर्स्ट पेमेंट रिसीव हो गया है तो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ में अब इस जर्नी को शेयर कर देना चाहिए। वैसे तो मुझे पेमेंट रिसीव होने में बहुत टाइम लगा, लेकिन ये जर्नी मैंने बहुत पहले से स्टार्ट कर दी थी। हुआ कुछ ऐसा था जो मैंने अपना फर्स्ट वीडियो अपलोड किया था, वो किया था जब मैं एट या नाइन मंथ्स प्रेग्नेंट थी और मैंने बस यूँ ही रैंडमली एक गाना गाया और उसको अपलोड कर दिया और काफी अच्छा था वो और बहुत लोगों को पसंद भी आया था। उस टाइम पे तो ऐसा नहीं था कि वो वीडियो कोई बहुत वायरल हुआ हो या ऐसा कुछ भी, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे ऐसा लगा कि फाइनली जो बहुत टाइम से मैं चीज सोच रही थी आज मैंने वो अकम्प्लिश कर दी। इस टाइप का मुझे वो लगा वो वीडियो को अपलोड करने के बाद में। उसके बाद मैं बहुत ज्यादा तो फोकस नहीं कर पाई, फिर मेरी डिलीवरी हो गई, फिर बेबी के साथ में मैं इन्वॉल्व हो गई कि उसको अच्छे से पालना है और उसको अच्छे से रखना है, क्योंकि छोटा बेबी होता है तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। उसके बाद मेरी सी सेक्शन भी थी, तो मैं यूट्यूब पर बिल्कुल भी वहां से ध्यान नहीं दे पाई, वो सिर्फ एक वीडियो डालने के बाद में। और ना ही मेरा शुरू से कुछ ऐसा ये था कि मुझे यूट्यूब में बहुत ज्यादा कुछ कर लेना है। हमेशा से ये था कि जो भी है अपना मेहनत करनी है, अगर स्टडीज करेंगे, जॉब हासिल करेंगे, जो भी है आगे इस तरीके से प्लान्स थे जो कि अभी भी हैं। लेकिन यूट्यूब से कुछ भी कभी भी होगा ऐसा कुछ भी प्लान दिमाग में सोच के नहीं रखा हुआ था। Then शुरू किया दोबारा से थोड़े मंथ्स के बाद, जब Dev I think four months का हो गया होगा, फोर फाइव मंथ्स का, तो फिर मैंने सोचा कि आ, मेरी जो लाइफ है मैं उसी को ही आ, फिर से यूट्यूब पर दिखाना शुरू कर देती हूँ। तो उस टाइम में मुझे ऐसा लगा कि बहुत सारी ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं छोटे बेबी के साथ में और प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी के बाद में, जो कि मैंने फील की हैं। तो होता है ना कि आप जो चीज़ फील करते हो तो आप वो शेयर कर लो तो आपको बहुत अच्छा लगता है कि हाँ आपने कोई चीज़ अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस की और उसको दूसरों को भी बताया, तो उससे किसी की हेल्प हो तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने वो सब शुरू किया। सो, मैंने जो भी बेबी से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, छोटा बेबी होता है तो उसको गैस की प्रॉब्लम्स होती हैं, स्टूल प्रॉब्लम्स होती हैं, तो ये प्रॉब्लम मुझे काफी ज्यादा परेशान करती थी। तो मुझे ऐसा लगा कि यार पहले से पता होना चाहिए जो भी मदर बनने वाली है उसको इन सब कॉम्प्लिकेशंस के बारे में, क्योंकि हमें पहले से पता नहीं होता है, हम बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। तो मुझे ऐसा लगा मुझे शेयर करना चाहिए। तो ये प्लेटफॉर्म एक ऐसा इजी प्लेटफॉर्म था जहां से मैं अपनी बात सभी तक पहुंचा सकती थी। तो मैंने इस तरीके की वीडियोस बनाना फिर शुरू किया। पोस्टपार्टम अपडेट में देती थी, आप लोग अभी भी मेरी वो देख सकते, पोस्टपार्टम अपडेट से रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं। तो वहां पर मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है, आप जाके देख सकते हैं। वो बहुत ही क्यूट वीडियोस है। मैं अब भी उनको खुद देखती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा क्यूट लगती है वो, क्योंकि उसमें देव बहुत छोटा है। जैसे कि मैंने सबसे पहले बनाई थी सिक्स मंथ पोस्टपार्टम अपडेट तो उसमें देव सिक्स मंथ्स का है और वो इतना क्यूट लग रहा है। तो वो सब देख के बहुत अच्छा लगता है। फिर क्या हुआ धीरे धीरे ये जर्नी इंक्रीज होती गई। फिर मैंने व्लॉग्स भी बनाना स्टार्ट कर दिया तो जिससे कि ये एक मेमोरी बन जाएगी और आगे अगर हम कभी भी देखेंगे तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। इसीलिए मैं व्लॉग बना लेती थी और मेरे हस्बैंड भी पूरी तरह से इसमें मेरे साथ थे और मम्मी जी, पापा जी भी पूरी तरह से इसमें मेरे साथ थे हमारे कि हाँ ठीक है, आप लोग वीडियोस बनाओ, व्लॉग्स बनाओ अच्छा उन्हें भी अच्छा लग रहा था। फिर क्या हुआ कि मेरे हस्बैंड का ट्रांसफ़र हो गया और मेरी ये यूट्यूब की जो छोटी छोटी जर्नी फिर से स्टार्ट हुई थी वो फिर से स्टॉप हो गई और हम लोग इसमें लग गए। मेरी काफ़ी ज़्यादा बीच में तबीयत खराब हो गई और फिर ये यूट्यूब बिल्कुल स्टॉप हो गया। Then 2020 में जब हम लोग यहाँ पर शिफ्ट हो गए आसाम में आकर तो मैंने म्यूज़िक को फिर से लिया और म्यूज़िक वीडियोस डालना शुरू किया। मैं और मेरे हस्बैंड फिर से प्रैक्टिस करने लगे और कभी कभी म्यूज़िक बना के म्यूज़िक की वीडियोस डालने लगे। फिर क्या हुआ कि जो लॉकडाउन हुआ, उसमें इतना ज़्यादा घर के काम का लोड हो गया कि मैं कुछ भी ठीक से नहीं कर पा रही थी। स्टडीज़ पे तो उस टाइम पे मुझे बिल्कुल भी फोकस नहीं था और दिमाग में भी नहीं था कि स्टडीज़ फिर से करनी है। लेकिन म्यूज़िक भी मैं मतलब जो कि ऐसी चीज़ है जो कि आपको एंटरटेन ही करेगी, वो भी नहीं कर पा रही थी। तो इसीलिए बिल्कुल भी कोई वीडियोस काफ़ी मंथ्स तक I think two three months तक कोई भी वीडियो मैं नहीं डाल पाई ड्यूरिंग लॉकडाउन तो उसके बाद फिर से मेरे हस्बैंड ने ही मुझे बोला कि ऐसे मत करो। फिर से हम लोग वीडियोस डालते हैं और उन्हीं के पुश की वजह से हम मैंने फिर से म्यूज़िक वीडियोस डालना शुरू किया और हम दोनों गाते थे या मैं गाती थी तो मैं म्यूज़िक वीडियो डालती थी इस तरीके से। तो थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते रहे। उसके बाद में फिर जब मेरे पास मेड आ गई तो मुझे ऐसा लगा कि चलिए अब मुझे टाइम मिलने लगा है तो क्यों ना फिर से पढ़ाई स्टार्ट कर दी जाए। जो जर्नी बीच में छूट गई थी उसको फिर से कंटिन्यू करते हैं। तो थोड़ा बहुत टाइम जब मुझे दिखने लगा अपने पास में तो मैंने अपनी स्टडीज़ को दोबारा स्टार्ट किया, सारी एनसीईआरटीज ऑर्डर की six to eleven six to twelve जैसा कि आप लोगों को पता है, और स्टडीज़ को दोबारा स्टार्ट किया। और फिर एक दिन मैंने सोचा कि यार ये जो यूट्यूब की जर्नी है मेरी जो मैं दो साल से वीडियोस डाल रही हूँ तो मैं इस पे जो भी अपनी लाइफ में कर रही हूँ जैसे कि म्यूज़िक करती हूँ तो म्यूज़िक वीडियो डालती हूँ, या बेबी केयर से रिलेटेड कोई भी बात मेरे दिमाग में आती है जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है शेयर करनी चाहिए, वो मैं हमेशा से करती आई हूँ। तो क्यों ना अभी इस लाइफ में मेरी ये वाली जर्नी स्टार्ट हुई है तो मैं इसको भी शेयर करूँ। तो इसी थॉट के साथ मैंने एक दिन वो ब्लॉग बनाया और ऐसा नहीं था कि मैं, मेरा चैनल चल जाए या मेरी कोई वीडियो वायरल हो जाए, इस वजह से कर रही थी। लेकिन मैं सिर्फ़ इसलिए कर रही थी क्योंकि ये मेरी लाइफ है और ये मेरा चैनल है तो मुझे अपनी लाइफ को अपने चैनल में रिफ्लेक्ट करना है बस। तो उस वे में मैं चलती थी और मैंने वो ब्लॉग बनाया अपने स्टडी वाला और अपलोड कर दिया।
तो वो उस टाइम पे तो वायरल नहीं हुआ जब मैंने वो अपलोड किया, लेकिन उसके थोड़े दिनों बाद वो धीरे धीरे उस पर व्यूज़ आना शुरू हुए। इस तरीके से मेरे साथ में ये जो कम्युनिटी आज आप लोगों की है तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को thanks बोलना चाहूँगी कि ये जर्नी मेरी वजह से नहीं है, आप लोगों की वजह से है। मतलब मेरा जो ये YouTube चैनल है, मेरी वजह से तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मैं तो पहले भी इस पर काम कर रही थी और वो काम चलता या नहीं चलता कह नहीं सकते थे। लेकिन आप लोग जो जुड़े हो तो ये जर्नी जो है आप लोगों की है और मैं अपना जो भी इनपुट इसमें दे सकती हूँ, जो भी चीज़ें शेयर कर सकती हूँ, आप लोगों की हेल्प कर सकती हूँ, अपनी खुद की हेल्प कर सकती हूँ, आप लोगों के साथ कनेक्ट होके तो वो मैं कर रही हूँ। और इसीलिए मुझे ये जर्नी अब बहुत बहुत अच्छी लगने लगी है और इसी के साथ साथ मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन भी हो गया है और मुझे फ़र्स्ट पेमेंट भी रिसीव हो गई है, जो कि मैं आपको बता दूँ, जितने के सब्सक्राइबर हैं अभी ऑलमोस्ट उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही जो मेरी फ़र्स्ट सैलरी मुझे लेडीज़ के साथ में थोड़ा सा पार्शियल गॉड भी हैं और उन्होंने हमको कुछ कुछ तकलीफें ऐसी दी हैं जिनसे कि हम भाग नहीं सकते। एक चीज़ ऐसी भी है जो कि हमें हर मंथ सताती है। तो उसके लिए हम यूज़ तो बहुत सारी चीज़ें करते हैं। तो हम लोगों को ये नीड है कि हम लोग यूज़ करें sanitary नैपकिन्स सो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ शेयर कर दूँ जो कि एनवायरमेंट फ्रेंडली भी है और अभी तक जो भी हम नैपकिन्स यूज़ कर रहे थे वो कहीं ना कहीं एनवायरमेंट के लिए सेफ़ नहीं है। अभी तक जो भी हम sanitary नैपकिन्स यूज़ कर रहे थे वो बायोडिग्रेडेबल तो नहीं है, ये हम सभी जानते हैं, हम यूज़ करते हैं और थ्रो कर देते हैं, जिससे कि हमारे एनवायरमेंट को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ रहा है। तो मैं ये कहूँगी कि हम चेंज जो है बाहर तभी ला सकते हैं और उनसे तभी कह सकते हैं जब हम अपने लाइफ में भी छोटे छोटे चेंजेस को एक्सेप्ट करें और जहाँ पर हम बेटर कर सकते हैं वहाँ हम बेटर करें अपने लिए भी और एनवायरनमेंट के लिए भी। तो मैं आज आप लोगों को एक प्रोडक्ट बता रही हूँ जो कि है, ये आप देख सकते हैं पी सेफ़ का रीयूजेबल sanitary pads. ये मुझे प्रोडक्ट पर्सनली इसीलिए पसंद आया क्योंकि ये रीयूजेबल है और इससे हमारे एनवायरनमेंट को बिल्कुल भी हार्म नहीं है। लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जो कि प्रमोट करते हैं इस चीज को। जो normal use and throw napkins हैं उनके सब्सटीट्यूट्स को आप लोगों को बताते हैं, तो हम लोगों को भी on a very ground level इस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए कि हाँ इससे एनवायरनमेंट को प्रॉब्लम हो रही है तो हम भी कुछ और ऑप्शंस ढूंढें। तो मुझे ये ऑप्शन बहुत बहुत अच्छा लगा। ये इस तरीके के बॉक्स में आए हैं, आप लोगों ने देख ही लिया है। और इस पैकेट के अंदर हमको मिल जाते हैं फोर पैड्स, ये देख लीजिए आप लोग। ये क्लॉथ पैड्स हैं और ये टोटली वॉशेबल हैं, रीयूजेबल हैं। आप लोगों को इसको यूज करने के लिए क्या-क्या प्रिकॉशन रखने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फोर पैड्स हैं उसमें से तीन ये वाले साइज के हैं जो कि रेगुलर पैड्स हैं। ये आपको डे टाइम में यूज करने होंगे। और इसके साथ साथ एक हमको मिल जाता है नाइट नैपकिन या नाइट पैड जो कि इनसे थोड़ा सा बड़े साइज़ में है, यह आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इनमें साइज़ का फ़र्क है। तो एक आपको मिल जाता है नाइट पैड। तो जैसे कि नाइट में ज़्यादा वन या टू डे में ज़्यादा फ्लो हो रहा है तो उसमें आप इस बड़े वाले पैड को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें ये क्लिप इस तरीके टिकटॉक पिन के थ्रू सिक्योर कर सकते हैं। ये कहीं पे भी हिलेगा नहीं, प्रॉब्लम नहीं होगी। सो, आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर है पावरफुल सोकिंग लेयर, ये कहीं से भी लीक नहीं होगा, इस बात की पूरी गारंटी है। एंटी फ्रंट लेयर, तो इसकी जो फ्रंट लेयर है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बटन्स दिए हुए हैं, ये मैंने आपको बताया ही, इजीली बेंडेबल विंग्स हैं इसके अंदर। सो, ये आप देख सकते हैं इसके अंदर एक छोटी सी पॉकेट आई है, इसमें आप इनको कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप घर से बाहर हैं और आपको इनको रखने की प्रॉब्लम है तो ये स्टोरेज के लिए भी आपको काम आएगा कि आप इस तरीके से इसको फोल्ड करके और बटन्स को लगा करके इसमें आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लोगों को बता देती हूँ कि इसको वॉश किस तरीके से करना है। आपको इनको यूज करके नाइट में ठंडे पानी में भिगा के रख देना है और साथ में आप कोई भी पाउडर ले सकते हैं, वॉशिंग पाउडर, उसमें आप भिगा के रख सकते हैं। गर्म पानी में बिल्कुल भी मत रखिएगा क्योंकि गर्म पानी में इसमें स्टेन आ जाएँगे, इसीलिए ठंडे पानी में ही आप इनको नॉर्मली एक छोटी सी बकेट ले लीजिए अलग से इनको ही सोक करने के लिए और उसमें इनको सोक करके रख दीजिए और मॉर्निंग में उठते इनको वॉश करके अच्छे से सनलाइट में सुखा दीजिए। सुखाना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि इंश्योर हो जाए कि ये बिल्कुल ही हाइजीनिक है और ये बिल्कुल हाइजीनिक प्रोडक्ट है, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इससे पहले भी हमारी मदर्स वगैरह कपड़े यूज करती थी तो हाइजीन की प्रॉब्लम वहाँ पे इसलिए थी क्योंकि उसको प्रॉपर वॉश करना मुश्किल था, लेकिन यहाँ पे वॉशिंग बहुत ज्यादा आसान है। I hope आप लोग एक एनवायरमेंट फ्रेंडली ऑप्शन की तरफ स्विच करेंगे और एक बार आप लोग भी यूज करके देखिएगा। और ये इकोनॉमिकल भी हैं। वैसे आप sanitary नैपकिन्स खरीदेंगे जो कि यूज एंड थ्रो वाले हैं तो उनका जितना भी वन ईयर का कॉस्ट पड़ेगा I think इससे तो ज्यादा ही होगा। ये मुझे पैकेट रिसीव हुआ है फोर नाइनटी नाइन का, तो ये ट्वेल्व प्लस मंथ्स के लिए आप यूज कर सकते हैं आराम से। तो मुझे नहीं लगता कि ये इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा महँगा है। तो हम लोग भी अपने पर्सनल लेवल पे इस तरीके के छोटे छोटे कदम उठा सकते हैं जिससे कि हम अपने एनवायरनमेंट को सेव कर सकें। सो I hope आप लोगों को मेरी ये youtube journey का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। और मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।